हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, इससे पहले आपके साथ मैं Vidhyasagar ankganit का दूसरा पार्ट का ऑलरेडी अपडेट दे रखा है, लेकिन इस वीडियो में जो पढ़ेंगे आपको बिल्कुल अलग होगा। आपको मैं उदाहरण के साथ बताऊंगा। तो उस वीडियो से जो कुछ भी सीखे हैं शॉर्ट ट्रिक, इसमें देखिए आपको मैं लॉन्ग मेथड से बताने का प्रयास करूंगा। तो आप लोगों का बहुत सारा प्यार मिला उस वीडियो पे। अब देखते हैं दोस्तों इस वीडियो में आपको मैं कितना समझा पाता हूं, तो आप कमेंट कीजिएगा। लेकिन मुझे विश्वास है कि इस वीडियो को यदि आप देखेंगे तो मेरे ख्याल से आपको बिल्कुल वैसा क्वेश्चन कहीं से भी आपसे पूछ दिया जाए तो आप बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। तो आइए, और ख़ास बात यह है कि इससे पहले जो मैं आपको अपडेट दिया उस वीडियो में कुछ साउंड प्रॉब्लम और आपको दिखने में परेशानी हुई होगी, लेकिन इसमें आपको किसी तरह की परेशानी नहीं होगी। तो देखिए इसको मैं चर्चा नहीं कर रहा हूँ, जैसे प्राकृत संख्या हो गया, परिमेय संख्या और परिमेय संख्या। अब सीधा आते हैं इसका क्वेश्चन के बारे में। वैसे इसका साधित प्रश्न जो है आपको मैं इसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप बन-, बना लीजिएगा। वैसे इससे पहले भी दिया था, इससे पहले वीडियो में, लेकिन इस वीडियो में भी आपको दे दूंगा। तो चलिए दोस्तों आते हैं इसका क्वेश्चन पे।
देखिए मैं आ गया प्रश्न संख्या एक पर। दोस्तों इससे पहले जो आपको मैं मेथड बताया वो तो आपको बिल्कुल आसान था, लेकिन देखिए आज मैं आपको बताऊंगा वो सब कैसे हो गया। चलिए सबसे पहले देखिए ऐसा प्रश्न रहे, इससे पहले जो आपको मैं बताया, चलिए क्वेश्चन ध्यान से एक बार देख लीजिए। लिखा गया है तीस बेरासी दशमलव पाँच तीन में आठ का स्थानीय मान क्या होगा। देखिए आपसे क्या पूछता है, आठ का स्थानीय मान पूछ रहा है। चलिए आपको पहले मैं समझा दे रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। स्थानीय मान सबसे पहले निकालते कैसे, जैसे मान लीजिए यहाँ आपको लिख दिया गया इस तरह से। अब यहाँ यदि आपको स्थानीय मान पूछ दिया जाएगा आठ का, सिंपल क्या करेंगे, आठ को लिख लेंगे। क्या करेंगे, आठ को लिख लेंगे। उसके बाद देखिए कितने डिजिट हैं, एक दो तीन, तो तीन जीरो दे देंगे, वही हो गया आठ का स्थानीय मान। अब देखिए इसी को यदि आपको पूछता नौ का स्थानीय मान कितना होगा, इसी में पूछता नौ का स्थानीय मान क्या होगा, आप क्या करते, सिंपल नौ को लिख देते। सिंपल किसको करते, नौ को लिख देते। उसके बाद देखिए कितने डिजिट हैं, एक दो, तो दो जीरो दे देते, वही क्या हो गया आपको स्थानीय मान। अब देखिए कुछ और समझते हैं, एक दो उदाहरण समझते हैं। जैसे ले, ले लेते हैं चार नौ छः पाँच। यदि यहाँ आपको पूछ दिया जाता चार का स्थानीय मान क्या होगा, तो आप सिंपल क्या करेंगे, चार को लिख लेंगे। क्या करेंगे, चार को लिख लेंगे। उसके बाद देखिए कितने डिजिट है, एक दो तीन, तो तीन जीरो बैठा दीजिए, वही क्या हो गया आपको, वही हो गया आपको स्थानीय मान। अब देखिए इस क्वेश्चन में कुछ लॉजिक है, अब लॉजिक क्या है उसको समझते हैं, ध्यान दीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नोट करते हैं। दिया गया है तीस बेरासी दशमलव पाँच तीन। ऐसा क्वेश्चन को इससे पहले जो मैं बताया कैसे बनेगा, इससे पहले देखिए मैं क्या कहा, आठ को लिख लीजिए। क्या कीजिए, आठ को लिख लीजिए। ध्यान दीजिएगा, इसको मैं आपको क्या बताया कि आठ को लिख लीजिए, उसके बाद देखिए, इसके बाद देखिए यानी उसके बाद देखिए एक अंक है, उसके बाद कितने अंक है, एक अंक, इसको जीरो दे दीजिए। इस तरह से बताया था इससे पहले। चलिए अब इसमें समझते हैं कुछ अलग तरीका से। वैसे देखिए आंसर आपका हो गया ऑप्शन नंबर चार, लेकिन देखिए इसको समझते हैं दूसरा तरीका से। अब देखिए इसको सिंपल कैसे बनाएंगे, चलिए बनाते हैं। अब इसको ऐसे लिख सकते हैं, आप ये जानते होंगे, देखिए पाँच तीन इस तरह से लिख सकते हैं। इसका क्या करते हैं, दशमलव उड़ा देते हैं। दशमलव उड़ाएंगे किस तरह से, दशमलव उड़ाते हैं तो इसके जगह पे क्या लिखते हैं, दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद कितने डिजिट, एक दो, डबल जीरो दे देंगे। वैसे देखिए ये हो गया। अब देखिए, अब मान लीजिए इस तरह से आप समझिए, ये डाटा इस तरह का हो गया, सिंपल समझिए इस तरह का हो गया डाटा। इसमें यदि आपसे पूछ दिया जाए आठ का स्थानीय मान क्या लिखेंगे, देखिए आठ एक दो तीन, एक दो तीन। अब देखिए ये डाटा का स्थानीय मान क्या हो गया, इस डाटा में आपका आठ का स्थानीय मान इतना हो गया। लेकिन जब दशमलव दिया हुआ होगा तब क्या होगा, यानी एक सौ से भाग देना होगा। चलिए सिंपल क्या करते हैं, एक सौ से भाग दे देते हैं, भाग दीजिएगा, देखिए ये कट जाएगा, क्या आ जाएगा, अस्सी आ जाएगा। अब देखिए इस तरह से आ गया। अब दोस्तों मैं आपको एक दो उदाहरण लेके समझाते हैं, ध्यान दीजिएगा। चलिए दूसरा उदाहरण लेते हैं, ले लेते हैं तीस छः नौ आठ। इसमें यदि आपसे पूछ दिया जाए, यानी किसका, तीन का स्थानीय मान पूछ दिया जाए, तीन का स्थानीय मान पूछ दिया जाए तो सिंपल क्या कीजिएगा, तीन को लिख लीजिए। क्या कीजिएगा, तीन को लिख लीजिएगा। उसके बाद देखिए दशमलव के बाद, सॉरी तीन के बाद कितने अंक है, दशमलव से पहले होना चाहिए, दशमलव से क्या होना चाहिए, पहले। तो देखिए क्या हो गया, तो एक आपको डिजिट दिख रहा है जीरो, तो इसका स्थानीय मान क्या हो गया, तीस। अब देखिए इसको लॉन्ग मेथड्स इस तरह से समझते हैं। सिंपल क्या करेंगे, इसका दशमलव उड़ा देंगे, दशमलव उड़ाएंगे, ध्यान दीजिएगा।
इसका दशमलव उड़ाइएगा तो कितना हो जाएगा, इसके जगह पे एक और कितने डिजिट हैं, एक दो तीन, एक दो तीन हो गया। अब देखिए दोस्तों इसको समझते हैं। सिंपल ऊपर वाला यदि मान लीजिए सिर्फ ऊपर वाला दिया हुआ रहता तब आपको पूछता तीन का स्थानीय मान, क्या लिखते हैं तीन, उसके बाद कितने अंक हो गए, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। अब देखिए अब आपको क्या कहता है, यानी एक सौ से भाग देना होगा नीचे में तब आपका करेक्ट आएगा। सॉरी एक हज़ार है, एक हज़ार से भाग दीजिएगा, देखिए काट दीजिएगा, आपका आंसर तीस ही आया। चलिए एक दो उदाहरण और लेते हैं। अब देखिए अब दूसरा लेते हैं, ध्यान दीजिएगा, सिंपल मेथड जो बताया उसे भी आपको क्या होगा, बन जाएगा, और इस तरीका से भी बनाएंगे। देखिए इसमें क्या है, इसमें आपको किसी तरह का परेशानी नहीं होगा। अब यदि इसमें आपसे पूछ दिया जाए सात का स्थानीय मान क्या होगा, सिंपल क्या करेंगे, सात को लिख लेंगे, उसके बाद देखिए दशमलव से पहले और सात के बाद कितने डिजिट, तो यानी एक दो, तो ये हो गया सिंपल तरीका, यानी ये हो गया आपको कॉमन। यदि इस चीज़ को ध्यान नहीं है, यदि मान लीजिए इस चीज़ को भूल गए, इसको कैसे बनाएंगे, लिख लेंगे सा छः सात आठ पाँच दशमलव नौ आठ चार, इस तरह से लिख लेंगे। इसका दशमलव क्या करेंगे, उड़ा देंगे, दशमलव उड़ाएंगे, इसके जगह पे एक और एक दो तीन, तीन डिजिट हो गया तीन, यानी जीरो चले आएगा। अब देखिए सिंपल इस तरह से दशमलव उड़ गया। अब यहाँ आपसे पूछ, पूछेगा सात का स्थानीय मान सिर्फ इसमें निकालने के लिए, तो क्या निकालेंगे, सात लिख देंगे, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, पाँच हो गया। नीचे में कितना से भाग दीजिएगा, तो देखिए इससे भाग देते हैं, एक पर तीन जीरो से भाग देते हैं, एक पर तीन जीरो से भाग देंगे, देखिए कट जाएगा और जो बचेगा वही आपका आंसर हो जाएगा। देखिए इसमें भी क्या बच गया, सात सौ बच गया। आंसर देखिए ये तरीका से बनाइए चाहे वो तरीका से बनाइए, लेकिन ये हो गया आपको कंसेप्टुअल हो गया, लेकिन वो क्या हो गया आपको मेथड तो उसको भी मान सकते हैं, लेकिन वो आपको ट्रिकेबल हो गया। अब देखिए एक चीज़ और समझते हैं, यानी इस चीज़ को समझिए। चलिए एक लेते हैं पाँच छः दशमलव चार, इसमें यदि आपसे पूछ दिया जाए छः का क्या होगा, छः का स्थानीय मान क्या होगा, तो इसको क्या करेंगे, छः लिख लेंगे, छः, इसके बाद कोई डिजिट नहीं है, सिर्फ छः ही हो जाएगा। चलिए ये तो हो गया आपको इससे पहले जो बताया वो मेथड, लेकिन अब देखिए विस्तार से चलते हैं। इसको क्या लिखेंगे, पाँच छः दशमलव चार, इसका दशमलव क्या के सिंपल उड़ा दीजिए।
अब देखिए यहाँ ऊपर दशमलव तो नहीं हुआ, इस तरह से आपका हो गया, नीचे कितना हो गया दस। अब देखिए इसमें यदि छः का आपका स्थानीय मान ऊपर में पूछेगा, क्या लिखिएगा छः, उसके बाद एक डिजिट तो एक जीरो दे दीजिएगा और दस से नीचे में भाग दीजिएगा, फिर तो क्या आ जाएगा छः ही आ जाएगा। तो दोस्तों आप इसको बेसिक तरीका से समझ गए होंगे। ऐसा क्वेश्चन कभी भी आएगा तो आप बना देंगे। वैसे आपको मैं प्रयास करूंगा कुछ दिनों के बाद आपको मैं कुछ क्वेश्चन का पीडीएफ दे दूंगा, उसको आप बना के कमेंट कीजिएगा, किसी तरह की परेशान हो तो आप हमको बताइएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर दो की ओर। देखिए दो नंबर प्रश्न आपका दिया गया है सत्ताईस तीस सात में कहता है आए दोनों सात का स्थानीय मानों का अंतर। देखिए सबसे पहले इसका स्थानीय मान निकालेंगे इस सात का, क्या कहा सात लिख लीजिए, एक दो तीन, एक दो तीन जीरो दे दीजिए। यही क्या हो गया, ये हो गया आपको सात का स्थानीय मान। उसमें एक, एक सात है तो एक सात ये हो गया, एक सात ये हो गया, दो सात हो गया, यानी एक का मैं क्या क्या निकालिए, दूसरा का निकालिएगा तो देखिए क्या कीजिएगा सात लिखिएगा, सात लिखिएगा सिंपल, इसके बाद कोई डिजिट नहीं है, सिर्फ सात हो गया। तो इसका क्या कहता है अंतर, अंतर मतलब क्या होता है घटाओ, अंतर मतलब क्या होता है घटाओ, घटा लीजिएगा आपका आंसर आ जाएगा, तीन हो जाएगा, नौ हो जाएगा, नौ हो जाएगा, छः हो जाएगा, तो आंसर इसका ये हो जाएगा। अब देखिए आपको मैं स्थानीय मान के बारे में चर्चा कर लिया, जैसे छः आठ नौ चार दो, इसमें आपसे पूछ दिया जाएगा छः का स्थानीय मान, छः का स्थानीय मान पूछ दिया जाएगा, छः लिख लीजिएगा एक दो तीन चार, दो दो चार हो गया, यही क्या हो गया तो ये हो गया आपको स्थानीय मान। अब दोस्तों आते हैं, इसका आंसर ये हो गया। अब क्वेश्चन नंबर तीन की ओर आते हैं। तीन नंबर देखिए कहता है चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या और पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या का अंतर। अब दोस्तों चार अंकों की सबसे पहले क्या करेंगे, बड़ी संख्या लिख लेंगे, चार अंकों की बड़ी संख्या। देखिए एक अंक की बड़ी संख्या हो गया नौ, दो अंक की बड़ी संख्या हो गया निन्यानवे, तीन अंक यानी तीन अंक का जब कहेगा तीन गो नौ, चार अंक कहेगा तो चार गो नौ, यानी बड़ी संख्या कहेगा तब, छोटी संख्या कहेगा तो देखिए अब आपसे क्या कहता है पांच अंकों की छोटी संख्या, पांच अंकों की छोटी संख्या तो हो गया एक पर कितना जीरो, जितना पूछे उससे एक कम जीरो, यानी पांच अंकों की छोटी छोटी संख्या कहता है तो एक पर कितना जीरो, चार जीरो। ये क्या हो गया, ये हो गया आपको पांच अंकों की छोटी से छोटी संख्या, और ये हो गया क्या चीज, ये हो गया आपको चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या। इसका क्या कहता है अंतर निकालने के लिए, अंतर मतलब क्या होता है घटाव, और योग मतलब क्या होता है जोड़, योग मतलब जोड़, अंतर मतलब घटाव। तो क्या कहता है अंतर कर लेने के लिए, अंतर मतलब क्या करेंगे घटा लेंगे, आंसर आपका आ जाएगा। तो देखिए आंसर आपको क्या आ जाएगा, घटाइएगा एक आपका आंसर आ जाएगा। यही क्वेश्चन में आपसे कहता था, आंसर क्या हो गया तो आपका ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा आंसर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर चार की ओर। क्वेश्चन नंबर चार देखिए,
इसको समझते हैं। क्वेश्चन कहता है यदि संख्या चौंतीस और देखिए डैश दिया गया है चौबीस संख्या नौ से विभाजित हो तो रिक्त स्थान यानी ये आपको खाली जगह जो है का अंक होगा। अब देखिए आपसे मैं सिंपल नौ का विभाज्यता का नियम वैसे मैं नहीं बताया, चलिए आपको मैं संक्षिप्त में बता दे रहा हूँ। देखिए ये क्वेश्चन आपको ऑप्शनल हो गया, क्या हो गया? ऑप्शनल हो गया, यानी ऑप्शन के अनुसार ये क्वेश्चन बनेगा, लेकिन इसके अलावा और आपका आंसर हो सकता है। चलिए नौ से विभाज्यता का नियम क्या होता है, सबसे पहले ध्यान से सुनिएगा। चलिए आपको मैं एक डाटा ले लेता हूँ, सात दो एक। अब इसमें आपको पूछ दिया जाएगा नौ से ये भाग लगेगा पूरा पूरा या नहीं लगेगा। कैसे कीजिएगा, सब अंकों को जोड़ दीजिएगा। तो नौ आठ सत्रह, सत्रह और सात, सत्रह सात आपका हो गया चौबीस, दो छब्बीस, एक सत्ताईस, जोड़ के आपको क्या आ गया सत्ताईस। अब देखिए दोस्तों सत्ताईस जो आ गया, सत्ताईस में क्या कीजिए, नौ से आप डिवाइड कीजिए, नौ से डिवाइड कर दीजिएगा, पूरा पूरा यदि कट जाएगा ये सत्ताईस, इसका मतलब क्या है, ये पूरा क्या होगा, पूरा आपको नौ से कटेगा, ये हुआ। अब देखिए उसी तरह से इसको समझेंगे, इसको जोड़ेंगे, चार तीन सात, सात और दो, सात दो कितना हो गया नौ, नौ चार कितने हो गया, नौ चार तेरह हो गया। अब देखिए इसमें कितना आप रखिएगा, चाहे कितना जोड़िएगा, आपको कितना होना चाहिए, यानी अठारह होगा तभी आपको क्या होगा, नौ से भाग लगेगा। इसके जगह पे यदि पाँच रख दीजिएगा तब क्या होगा, ऑप्शन के अनुसार तब क्या होगा, तब आपको ये पुर जाएगा अठारह, तभी क्या होगा, तब इसमें नौ से भाग लगेगा, क्योंकि नौ के गुणज में होना चाहिए। नौ हो गया, अठारह हो गया, नौ तिया सत्ताईस हो गया, इस तरह से आपके नौ के गुणज में होगा। जोड़ के जब नौ के गुणज में पूरेगा तब क्या होगा, वो संख्या नौ से पूरा पूरा कट जाएगा। तो आंसर आपका क्या हो गया, ऑप्शन नंबर तीन हो गया, पाँच। पाँच रखेंगे तभी ये क्या पड़ रहा है, जोड़ने के बाद अठारह, नहीं तो कितना पूरना चाहिए, नौ तिया सत्ताईस पूरना चाहिए। इस तरह से यदि पुर जाएगा तब आपको क्या होगा, नौ से कट जाएगा। विभाज्यता के नियम सिंपल क्या हुआ, सबको जोड़ देंगे, सब क्या करेंगे, डिजिट को जोड़ देंगे, जोड़ने के बाद उस जितना आएगा उसमें नौ से भाग देंगे। यदि नौ से पूरा पूरा कट गया, इसका मतलब क्या है, वो पूरा डिजिट यानी संख्या आपका जितना जो है सब उससे कट जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पांच नंबर सिंपल क्वेश्चन है। पांच नंबर क्वेश्चन देखिए आपका कहता लिखा हुआ है, छप्पन आठ पर डबल जीरो को आठ सौ से विभाजित किया जाता है तो भागफल क्या होगा, यानी छप्पन आठ पर कितना ज़ीरो कह रहा है? डबल ज़ीरो को विभाजित किया जाए कितना भागफल आएगा। चलिए भाग दे लेते हैं आठ सौ से, ये देखिए कट जाएगा, ये कट जाएगा, आठ सत्ते छप्पन हो गया, आठ कम एक, इसका आंसर क्या हो गया? ये हो गया। ये आप सिंपल था, ये समझ गए होंगे। चलिए दोस्तों फिर अगले वीडियो में आते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।